नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Housing and Urban Development Corporation Ltd। ये स्टॉक 298 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 4.44% का अप मूव दिया था। मार्केट कैप है इसकी 59,725 करोड़ की। मोटो होल्डिंग 75% है। बुक वैल्यू इसकी 83 है। डिविडेंड यील्ड 1.29% है। फेस वैल्यू इसकी 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो इस स्टॉक ने 50 कल दिया था, इस स्टॉक ने fifty and two hundred, fifty D M A को प्राइस ने दिया था गोल्डन डेथ क्रॉस, आज उसको गोल्डन क्रॉस मिल गया है। एंड uh, अभी के लिए पी रेशो की बात करें तो स्टॉक जो है बेसिकली फिफ्टी एंड टू हंड्रेड दोनों डी एम ए से ऊपर ट्रेड करा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो की बात करें तो मीडियम से यहाँ पे तो छोटू सी ऊपर रहेगी, क्योंकि फाइव, फाइव पॉइंट फाइव के आसपास मीडियन है एंड पीई यहाँ पे ट्रेड कर रही है लगभग ट्वेंटी के आसपास ट्रेड कर रही है। एंड वन मंथ के टाइम स्पैन पे देखें तो पीई मीडियन से काफ़ी नीचे है एंड 28.20 पे पीई ट्रेड कर रही है एंड मीडियन जो है वो 30 है, तो मीडियन से छोटू सी नीचे है। अभी के लिए सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा 100 पे इंटैक्ट है and revenue quarter on quarter increase हुआ था। अभी जो इसका रिजल्ट आना है वो आना है ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को, अभी जून का रिजल्ट आया नहीं है। तो अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए ये स्टॉक 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा है। बॉलिंजर बैंड हमने ऑन करके देखा है एंड स्टॉक डेफिनेटली चार्ट के बाहर है। आरएसआई जो है वो आरएसआई काफ़ी नीचे जा चुकी थी, 37 के आसपास आरएसआई थी, अभी जो है 46.13 पे आरएसआई है। एंड आज आपको पता है कि अ, तीन दिन की गिरावट के बाद आज मार्केट में रिवर्सल मिला है। अब लेट्स सी ये रिवर्सल इंटैक्ट रहता है या कल फिर से मार्केट में करेक्शन आती है, क्योंकि यूजली देखा गया है कि एक बार रिवर्सल के बाद मार्केट करेक्ट होती है, फिर उसके बाद थोड़ी स्टेबल होती है। तो आई रियली विश कि ऐसा ना हो। अब करेक्शन अभी रिकवरी आ चुकी है तो रिकवरी जोन में ही मार्केट थोड़ा सा रहे। आज हमें देखने को मिला है यहाँ पे हैमर एंड जो कि एक बुलिश पैटर्न है। तो अभी के लिए देखिए तो ये वाली रेजिस्टेंस जो है यहाँ की, इसको ये क्रॉस कर चुका है बड़े आराम से, 290, 93 की जो थी। एंड अभी के लिए ये इस स्टॉक ने क्लोजिंग दी है 298.50 पे एंड इस वाली रेजिस्टेंस से, थ्री हंड्रेड वाली रेजिस्टेंस से इसने रिजेक्शन ली है। तो इसने हाई लगाया है 299.70 का एंड छोटू से नीचे इसने क्लोजिंग दी है। साढ़े चार परसेंट के आसपास का हमें आज मूव देखने को मिला है। तो ये एक अच्छी बात है कि हमें रिवर्सल मिला है एंड uh, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे बायर्स की एक्टिविटी हमें देखने को मिली है। वीकली आरएसआई एक बार हम चेक कर लेते हैं कितना हेडरूम है उसके पास एंड एवरीथिंग। तो वीकली आरएसआई हमारे 65.34 पे है, काफ़ी हेडरूम है वीकली आरएसआई के पास। अगर यहाँ से हमें यू नो रिवर्सल मिलता है अभी के लिए बात करें तो ये कैंडल इसलिए ग्रीन है, वैसे तो हमें डाउन मूव मिला है इस वीक में 2.51 परसेंट का, ढाई परसेंट का, बट ग्रीन इसलिए है क्योंकि अपने ओपनिंग से ऊपर क्लोज हुई है, तो इसलिए ये ग्रीन है क्योंकि आज रिवर्सल मिला है हमें छोटा सा, तो ये एक अच्छी बात है। अभी स्टॉक, अभी जो है स्टॉक थोड़ा सा सेलर्स का दबाव तो है बट बायर्स के हाथ में थोड़ा सा जाता हुआ दिख रहा है अभी के लिए। And 20 week simple moving average से लेट्स सी ये नीचे है, ऊपर ही ट्रेड करा है 20 वीक सिंपल मूविंग एवरेज से, तो ये भी एक अच्छी बात है। एंड बोलिंजर बैंड यहाँ पे नैरो होने की कोशिश कर रहा है, नैरो हुआ नहीं अभी बट कोशिश में ये ज़रूर है यहाँ पे। तो अभी के लिए चलते हैं हम अगेन इसके डेली चार्ट पे, जस्ट अ सेकेंड। तो डेली चार्ट पे हम यहाँ पे आ चुके हैं एंड एक बार चलते हैं हम इसके बीएसई पे। सो बीएसई पे देखिए इसका प्राइस बैंड जो है वो 20% का है एंड जो कल न्यूज़, सॉरी कल नहीं परसों न्यूज़ आई थी फिफ्थ को कि इनका एमओयू इनके बीच में राइट्स एंड HUDCO के बीच में साइन हुआ है, जो कि एक काफ़ी अच्छी न्यूज़ थी। कल की एनालिसिस में मैंने वो कवर किया है सारा। डिलीवरी वॉल्यूम परसेंटेज की बात करें 29.77 गया, मतलब 30% के आसपास गया है, तो ठीक है, नॉट बैड, क्योंकि थोड़ा सा डर भी रहता है कि मार्केट फिर से ना गिरे, तो उस डर को थोड़ा सा ध्यान में रख के मुझे लगता है कि डिलीवरी परसेंटेज ठीक ठाक गया है, बहुत अच्छा भी नहीं है एंड बुरा तो बोल नहीं सकते, तो ठीक है, मतलब ठीक गया है अभी। तो अभी के लिए कल की कैंडल का मैं बस इतना बोलूँगी आपको कि थोड़ा सा ध्यानपूर्वक चले कि मार्केट में फिर से करेक्शन जोन में ना जाए मार्केट, एंड उस चीज़ का अंदाज़ा हम लगा सकते हैं यूएस की मार्केट से। तो क्योंकि कल यूएस की मार्केट ग्रीन में थी शाम को, तो वहाँ से थोड़ा सा अंदाज़ा ये तो लग रहा था कि ग्रीन में हमारी मार्केट हो सकती है एंड वो रिवर्सल देखने को भी मिला है। तो यस, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखें एंड अगर कहीं ग्रीन यूएस की मार्केट रेड में क्लोज होती है तो मुझे लगता है कि उसका थोड़ा सा असर फिर हमें भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि ग्लोबल इवेंट्स की वजह से मार्केट डाउन है एंड पूरी मार्केट डाउन है ग्लोबली, तो मुझे लगता है कि उसकी मार्केट को रेप्लिकेट तो ज़रूर करेगा India की मार्केट, तो, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी वॉल्यूम की बात करें तो कल वॉल्यूम था 13.87 मिलियन का एंड आज है 9.51 मिलियन का। वॉल्यूम कुछ खास नहीं आया है as compare to other days, but ये ज़रूर बात है कि हमें अच्छा मूव मिला है आज एंड सेलर्स का दबाव आज थोड़ा कम देखने को मिला है हमें, क्योंकि कितना ही बेच लेंगे, मतलब कित, कितना ही। <laughs> तो अभी के लिए सेलर्स का दबाव तो नहीं देखने को मिला है। कल अगर वॉल्यूम सस्टेन करता है तो मुझे लगता है यहाँ तक देख सकते हैं। अगर वॉल्यूम बढ़ता है और मार्केट अच्छा बिहेव करती है तो हो सकता है इस रेजिस्टेंस को भी तोड़ दे। हालांकि ये रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे काफ़ी शॉर्टर्स बैठे हुए हैं, तो सॉरी ये थोड़ा सा गलत लग गया। तो यहाँ पे एक बार देख लेते हैं कि कितना परसेंट होता है अगर कल के मूव की बात करें तो। अगर अच्छा मूव मिलता है हमें तो ये साढ़े चार परसेंट के साथ आसपास कहीं होता है। तो अगर मार्केट सॉरी वॉल्यूम इतना रहता है, इससे थोड़ा ज़्यादा आता है एंड सेलर्स का प्रेशर नहीं रहता है तो यहाँ तक जा सकता है। अदरवाइज़ हो सकता है कि ये रिवर्सल में बहुत अच्छे अच्छे मूव भी दे देता है, आठ दस परसेंट के, बारह पंद्रह अठारह परसेंट के मूव भी देता है। प्राइस बैंड इसका ट्वेंटी परसेंट का है, तो उस चीज़ को भी थोड़ा ध्यान में रखें। अब एंट्री पॉइंट से अगर हम बात करें, ट्रेडिंग व्यू का यहाँ पे न्यूट्रल है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे एंट्री पॉइंट डेफिनेटली हमें मिलता है। आ, थोड़ा सा सेफर साइड चलें तो मार्केट को एक बार देख लें, कंफर्मेशन कैंडल ले लें, अदरवाइज जैसे ही ये 300 से ऊपर सस्टेन कर जाएगा मुझे लगता है एंट्री पॉइंट ज़रूर बनता है। रास्ते में हिकअप इसके बहुत सारे आने वाले हैं। यहाँ पे पूरे का पूरा आग का दरिया ही है, ऊपर इसका जो दूसरा हाई रहेगा, ऑल टाइम हाई रहेगा, वो तब तक इसका आग का दरिया है, बट फिर भी थोड़ा सा मेरे को ये ज़रूर लगता है कि यहाँ से बनता ज़रूर है एंट्री पॉइंट। एंड यहाँ से अगर इसको देखें हम कि 130 के ऊपर अगर ये बनाएं तो लगभग टेन, इलेवन, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास के मूव ये बनते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये आग के दरिए के डर से ये छोड़ना चाहिए। लॉन्गर रन के लिए थोड़ा बनेंगे तो मुझे लगता है ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि लॉन्गर रन में अगर थोड़ी बहुत हिकअप आए भी इसके, ये जो इतनी ज़्यादा रेजिस्टेंस है इसके हिकअप आए भी तो लॉन्गर रन में थोड़े से वो मिटिगेट उसको कर सकते हैं। एंड शॉर्टर रन के लिए भी मुझे लगता है ये स्टॉक अच्छा है, बट कुछ इतने ज़्यादा शॉर्टी के साथ नहीं बोल सकते अभी, क्योंकि कल की कैंडल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो कल की कैंडल एक बार आ जाए, जो भी होता है लाइव मार्केट में अगर वॉल्यूम अच्छा आता है तो आपको ऑफकोर्स पता चल जाएगा। यूएस की मार्केट पे थोड़ा सा ध्यान रख के चले, ठीक है। तो रेस्ट यहाँ पे अभी इतना ही है। आरएसआई यहाँ पे 46.13 पे है, आरएसआई के पास काफ़ी रूम है। ये ज़रूर है इसका हिकअप पॉइंट 55 के आसपास इसको ज़रूर रेजिस्टेंस आती है आरएसआई को, यानी यहाँ पे सपोर्ट भी बना हुआ है, तो उस चीज़ को भी थोड़ा ध्यान में रख के चले। अगर मूव मिलेगा भी तो यहाँ पे इसको हिकअप आ सकता है। तो मूव की यहीं तक की हम शायद कल की बात करें। हाँ, अगर वॉल्यूम बहुत धमाकेदार आ गया तो, तो फिर निकल सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट अभी के लिए मुझे लगता है कि यहाँ तक की उम्मीद लेके चले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, rather than be really optimistic. तो uh, ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। एंड Target जो है हम कल ही लेके चलेंगे, एक बार कल की कैंडल का वेट कर लेते हैं। तो आ, आ, सो सिर्फ ये एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।